सादर जैजिनेर, क्रिया दिदी, रदीब भाईया, मैं संजे चौहान, बीवनडी से, आपको जैजिनेर कहता हूँ, सबसे पहले मैं आपका बहुत तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ, जो कार्याप कर रहे हैं, वो निश्वार्थ है, ऐसा जल्दी को ही नहीं करता हूँ, इसलिए मैं तहे दिल से अपको इसका धन्यवाद देना चाहता हूँ, मेरी आपसस पहले मुलाकात हुई थी भिवन्डी में, जो आपका तीन दिन का बक्तामर का शिवीर था, आज से तक्रीबन दो साल पहले, तब आप सभी बदा रहे थे, पिछले अफ़ते मैंने आपका न्यूमरिक कोड का सेकंड़ वाला सेशन एटेंड किया, अब पहला तो एटेंड नहीं कर पाया था किसी कारण से मैं, काम में व्यस्त था, इसमें नहीं कर पाया, लेकिन दूसरा सेशन जैसे ही एटेंड गिया, मेरे मन में एक अजीब उर्जा पैदा हुई, इस न्यूमरिक कोड के बारे में मैं इतना, मतलब, मुझे खुद को समझ में नहीं आ रहा था कि इतनी सक्ती इसमें हो सक्ती है, मैंने उसी दिन अपने खलाई पे, जो कि आप देख सकते हो, लिखा हुआ है, एक कोड मैंने कोरोना का लिखा, और एक कोड मैंने स्ट्रेस के लिए लिखा, कोरोना का लिखने का कारण ये भी था कि मुझे तो-तिन दिन से थोड़ा सा भुखार जैसा लग रहा था, कोड़ी खासी हो रखी थी, तो एक मन में डर था, कोरोना का लिखा, लेकिन जैसे इसको लिखा, डर तो मुझे दूसरी दिन खतम हो गया, और दो दिन में मुझे अपने आप में मतलब अच्छा भी लगने लगा काफी, और स्ट्रेस नम की चीज़ तो मुझे फिर वो आई लिए, इसी के चलते मैंने अपने सारे परिवार के मतलब मेरे वाइफ, बच्चों के सब के तलाई पे कोरोना का पोड लिखते रखा है, और श्रत्ता पुर्वक सब लोग इसे डेली रीचार्च होते जिसे चार्ज करना है, नवकार मंतर की ताप से हम इसे चार्ज भी कर रहे हैं, और उसको जो अगर अलका हो जाए तो उसको वापिस से डार्क कर रहे हैं उस नमबर को, और काफी फरक पड़ रहा है, हम अपने मैं फिर से वापिस एक बार आपका तहर दिल से दन्यावाद देना चाहता हूँ, ख्याली और प्रदीब जी